Hello foodies, आज हमारी रेसिपी है चिकन चीज़ी। आपको नाम से पता चल गया होगा कि ये चीज़ वाला चिकन है। बहुत ही रिच फ्लेवर है और इजी भी है तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें ले लेनी है बोनलेस चिकन। ये चिकन ब्रेस्ट है जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और अच्छे से वॉश कर लिया है। अब नेक्स्ट हम इसे मैरिनेट करने वाले हैं। तो मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए इतनी सारी चीज़ें। तो इसमें क्या-क्या है वो देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक इंच का अदरक का पीस लिया है, पाँच से सात कलियाँ लहसुन की ली है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, तीन हरी मिर्च ली है, चार सूखी हुई लाल मिर्च ली है, थोड़ा सा पुदीना लिया है, एक चम्मच भर के ग्रेटेड कोकोनट लिया है और तीन चार बादाम के पीसेस हैं, तीन चार काजू के पीसेस हैं और चार पांच पिस्ता है। तो सबसे पहले हम काजू, बादाम और पिस्ता को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, क्योंकि सबके साथ में इसे हम पीसेंगे तो ये थोड़ा सा ज़्यादा दरदरा रह जाएगा। तो सबसे पहले हम काजू, बादाम और पिस्ता को पहले पीस लेंगे एक छोटे से ग्राइंडर के कप में। तो ये हमारा पाउडर बन गया है और अब हम इसमें सारे जो बाकी के इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे वो सब कुछ ऐड कर देंगे। तो सारे इंग्रेडिएंट हम एक एक करके इसमें ऐड कर देंगे और अब थोड़ा सा पानी ऐड करके हमें एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। तो ये हमारी फाइन पेस्ट तैयार है, इसे हम चिकन में ऐड कर देंगे। तो ये हमने सारी पेस्ट डाल देनी है चिकन में। और अब हम थोड़ा सा चीज़ ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ। ये अच्छा सा फ्लेवर देगा चिकन को, बहुत ज़्यादा क्रीमी लगेगा जब ये पकेगा। और थोड़ा सा नमक, चीज़ में नमक है तो नमक आप थोड़ा सा कम डालना। थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च पाउडर। और अब हम सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। तो तब तक हम वेट कर लेते हैं। दो से तीन घंटे के बाद हमारी चिकन मैरिनेट हो गई है। तो अब हम इसकी ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़ी साइज़ की प्याज ली है और दो टमाटर लिए हैं। जो एक बड़ी वाली प्याज है उसके मैंने दो टुकड़े कर दिए हैं। एक टुकड़े को हम अभी साइड पे रखेंगे क्योंकि हमें इसे ब्राउन करना है और बाकी का जो बचा है उसे हम एक चॉपर में चॉप कर लेंगे। अब ध्यान रखें कि हमें इसकी पेस्ट नहीं बनानी है, इसकी ग्रेवी हम गाढ़ी रखेंगे तो इसे हमें एक चॉपर में चॉप करना है। आप चाहो तो हैंडी चॉपर यूज़ कर लो या फिर इलेक्ट्रिक चॉपर यूज़ कर लो, आपके पास जो है वो आप यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने इसे कितना बारीक चॉप कर लिया है। आपको भी इतना ही बारीक चॉप करना है, ज़्यादा मोटा मोटा मत रखना। और जो बाकी का जो आधा प्याज हमने साइड पे रखा था उसको मैंने ऐसे पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है, बड़ी बड़ी। और अब हमें ले लेनी है एक कढ़ाई और कढ़ाई में हमें ऐड करना है तेल। तेल मैंने एक कप लिया है क्योंकि चिकन भी हमारा ज़्यादा है और प्याज भी हमारी ज़्यादा है, तो इसलिए तेल को हम थोड़ा सा गर्म करेंगे और उसमें ऐड कर देंगे हमारी बारीक कटी हुई प्याज। इस प्याज को हमें ब्राउन करना है, तो जब तक ये प्याज हमारी ब्राउन नहीं हो जाती तब तक हम इसे पकाएंगे। तो ये देखिए प्याज हमारी ब्राउन हो गई है। तो इस पॉइंट पे हमें ऐड कर देना है एक चम्मच ज़ीरा, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी अच्छे से भून लेंगे, बस कुछ सेकंड्स के लिए, हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इस पॉइंट पे हमें इसमें ऐड कर देना है हमारा टमाटर और प्याज वाला चॉप्ड मिक्सचर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल में और अब हमें इसे इत्मीनान से पकाना है जब तक कि हमारा ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता, जब तक कि हमारी प्याज अच्छे से पक नहीं जाती और जब तक हमारे टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। मैं थोड़ा सा तेल और ऐड किया है क्योंकि मुझे लगा कि थोड़ा सा तेल अभी और चाहिए होगा क्योंकि वो तेल थोड़ा सा कम था। तो आप देख सकते हो कि इसका कलर चेंज हो गया है। मैंने इसमें हल्दी या और कोई मसाला नहीं डाला है, फिर भी इसका कलर अच्छा सा रेडिश हो गया है। तो इस पॉइंट पे हम इसमें सारे मसाले ऐड करने हैं। तो लाल मिर्च पाउडर आपके टेस्ट के अनुसार, थोड़ा सा धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर। अब हल्दी पाउडर ऐड करेंगे थोड़ी सी। अब थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि मसाले जो हैं हमारे जल ना जाए जल्दी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमें इसे भी पकाना है पाँच मिनट के लिए। आप चाहो तो खुला पका लो, चाहो तो ढक के पका लो, पर हमें एकदम लो फ्लेम पे इसे चलाना है, ज़्यादा हाई मत करना। आप देख सकते हो कि कैसे हमारा ऑयल जो है अच्छे से सेपरेट हो गया है। तो इस पॉइंट पे हमें ऐड कर देना है हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन और अच्छे से मसालों के साथ हमें इसे मिक्स कर लेना है।
और मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बटर थोड़ा सा। आप चाहो तो घी भी यूज़ कर सकते हो, पर मेरे पास बटर था तो मैंने अच्छे से रिच टेस्ट के लिए बटर ऐड कर दिया। और थोड़ा सा ब्राउन प्याज जो पहले से रेडी रख करके रखा हुआ था, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहो तो डालो, अदरवाइज़ इट्स फाइन. अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही पकाना है ताकि चिकन की जो रॉ स्मेल है वो निकल जाए। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करके ढक के पकाएंगे। तो 20 मिनट तक हमें ढक के रखना है और 20 मिनट के बाद हम चेक करेंगे कि हमारा चिकन जो है वो अच्छे से पक गया है, सॉफ्ट हो गया है या नहीं। तो ऑयल तो हमारा सेपरेट हो गया है, अब चिकन टेस्ट कर लेते हैं। एक नाइफ़ की हेल्प से हम तोड़ के देखेंगे तो ये इजीली टूट रहा है, मतलब कि ये अच्छे से पक गया है। अब इस पॉइंट पे अगर आप जितना पानी कम ऐड करना चाहो कर सकते हो, ज़्यादा ऐड करना चाहो कर सकते हो। मुझे थोड़ी सी ग्रेवी ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं बस थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और उसमें उबाल लाऊँगी, तो हमारा फिर ये जो चिकन चीज़ी है वो तैयार हो जाएगा। तो इसमें हमें अब उबाल लाना है। उबाल आ गया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया कटा हुआ। और अब हम गैस को बंद करके ऐड करेंगे चीज़ के टुकड़े जो मैंने स्क्वायर पीसेस में छोटे-छोटे कट करके रखे हैं, वो ऐड कर लेंगे। चीज़ से एक बहुत अच्छा फ्लेवर आता है चिकन में, फ्लेवर इन द सेंस की बहुत ही अच्छा चीज़ी बाइट आता है चिकन के साथ हमारे मुंह में और बहुत ही यमी Tasty लगता है। बस दो मिनट के लिए हम चीज़ को अंदर रहने देंगे और उसके बाद हम अपना चिकन सर्व करेंगे ताकि दो मिनट में हमारा चीज़ जो है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे रोटी के साथ खा सकते हो, नान के साथ खा सकते हो और इवन राइस के साथ भी खा सकते हो, आपको जैसे अच्छा लगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.